तो आचुके है हम और एक सेंडेविच सूपर बैटल के साथ आज हमें टोटल 9 कोशिंज कवर करने है इसलिए हम शुरू करते है फर्स्ट कोश्चन है क्या एंड गेम वाले थौर से जदा पौरफुल है अब एंड गेम में थौर अपने शेप में नहीं था पर जब थैनोस आया तब थौर के स्ट्रेंद लेवल थैनोस के बराबरी पर थी एंड गेम का थौर कितना भी हाल से हो लेकिन अभी भी वो एक एस गार्डियन और एक गौड ओफ थंडर है और साथ में उसके पास म्यूनर और स्ट्रोंब्रिकर जैसे पौरफुल वेपन्स है लेकिन दूसरी तरफ है एंड वन ये एक सोसरा सुपरिम रह चुकी है और कहीं न कहीं ये डौक्टर स्ट्रेंद से जाधा पौरफुल स्पेल कास्टर है अब अगर हम raw strength की बात करें जैसे strength, durability और speed की तो ancient one थोर की बराबर ही नहीं कर सकती क्योंकि ancient one एक human है और humans के कुछ limitations होती है जबकि as guardians के साथ ऐसा नहीं है थोर बड़ी आसानी से स्ट्रोंब्रेकर उटा सकता है लेकिन ancient one शायदी स्ट्रोंब्रेकर जैसे weapon को lift कर पाए थोर neutron star के force को body से pass कर सकता है पर ancient one human body के साथ ऐसा नहीं कर सकती इसलिए अगर ये physical battle करते है तो थोर बड़ी आसानी से ancient one को ओप आउट कर देगा पर ancient one के पास अपना magic है हमने ancient one को fight करते हुए देखा है लड़ाई करते time ancient one mirror dimension और reality manipulation का काफिस जादा यूज़ करती है और ancient one dark dimension से power पे absorb करती थी जिसकी वज़े से वो और जादा powerful बन जाती है थोर को magic यूज़ करते नहीं आता है पर थोर की जो lightning power से वो magical है अब ancient one और थोर की battle होती है तो magic थोर के लिए एक बड़ी problem बन सकता है क्योंकि थोर अपने raw power से magic based attack को टकर नहीं दे सकता या फिर ancient one ने reality manipulation करना शुरू कर दिया तब भी थोर यहाँ कुछ नहीं कर पाएगा पर यहाँ पर ancient one को थोर के lightning power से बचके रहना पड़ेगा क्योंकि human body पर अगर बिजली गिर जाए तो वो body एक सेगंड से भी कम टाइम में जल जाती है और ancient one इतनी fast नहीं है कि lightning strike को dodge करना शुरू कर दे तो अगर हम overall conclusion पर आए तो थोर ancient one से काफे ज़ादा powerful है पर सिर्फ raw strength और weapon चलाने में लेकिन एक social supreme भले physically as guardian जितना powerful ना हो लेकिन अपने magic से वो काफे powerful beings को beat कर सकते है जैसे ancient one थोर को किसी भी dimension में trap कर सकती है या फिर जैसे ancient one ने hulk के soul को manipulate कर दिया था same वेसा ही थोर के साथ भी हो सकता है और एक बार थोर esteral form में चला गया तब उसके बाद तो वो कुछ नहीं कर सकता और मैं हमेशा से कहता हूँ कि reality manipulator physical strength वाले super hero से काफे ज़ादा powerful होते है इसलिए भले ही strength और durability थोर की ज़ादा हो पर अपने spells, knowledge और tactics की वज़े से ancient one और all ज़ादा powerful बन जाती है और अगर थोर को magic के साथ ancient one को beat करना है तो उसे odin force चाहिए जो अभी तक थोर ने use नहीं की है second question क्या वंडा ज़ादा powerful है ancient one से तो answer जानने के लिए हमें सबसे पहले देखना पड़ेगा कि वंडा ने अभी तक एसा क्या किया है जो उसे ancient one से ज़ादा powerful बनाता है तो जब वंडा को अपनी powers मिली थी तब वो सिर्फ telekinesis और mind manipulation किया गरती थी पर अब वो reality को भी manipulate कर सकती है उसने hex बनाया, vision को फिर से जिन्दा किया अपने बच्चों को super powers दे दिये और पूरे टाउन का mind manipulate करके उनको अपना बंदी बना दिया और साथ में आगातों को भी हराया जिसने पहले ही 7 witches की power absorb करके रखी थी पर यह सब ancient one भी तो कर सकती है ancient one भी telekinesis कर सकती है sorcerers को उसने भी beat किया है और वंडा से कई powerful spells ancient one को cast करना आता है basically sorcerer supreme उसीगा आ जाता है जो magic के सबसे powerful और heart spells को use कर सकता है यह सकती है वंडा के पास अभी battle experience नहीं है यह बात अलगी कि उसने mind stone को destroy किया है और Thanos को भी लगबग जान से मार दिया था पर बिना infinity stones के तो Thanos ancient one की सामने भी नहीं टिकने वाला उपर से जितनी knowledge और battle experience ancient one के पास है वो वंडा के पास नहीं है और रही बात mind control करने की तो मोनिका और आगाता का mind manipulate करने में वंडा काफे जादा struggle कर रही थी इसलिए ancient one का mind control करना बहुत दूर के बात है ancient one time आने पर dark magic भी यूस कर सकती है इसलिए अभी के लिए तो वंडा मतलब scarlet witch ancient one जितनी powerful नहीं है हाँ टाउन में hex बना कर reality manipulate करना बहुत बड़ी बात है पर हमें ये नहीं बूलना चाहिए कि उस town में सारी लोग humans थे अगर कोई super human वहाँ पर होता तो वंडा की वहाँ एक नहीं चलती इसलिए knowledge, battle experience और sorcerer supreme होने की वज़े से ancient one ज़्यादा powerful बन जाती है वंडा एके scarlet witch से थर्ड question क्या incredible hulk iron man के mark 7 से ज़्यादा powerful है तो mark 7 वो वाला armor है जिसे टोनी ने 2012 के new york battle में पहना था और यहाँ hulk कई गुना ज़्यादा powerful है mark 7 से 2012 में सिफ थोर था जो hulk को बराबरी के टकर दे सकता था hulk ने अपने एक पंच में लिवाइथन को knock out किया था क्या mark 7 ऐसा कर सकता है मेरे हिसाब से तो नहीं hulk की बोड़ी काफ़ ज़्यादा durable थी इसलिए उसे बहुत ज़्यादा चोट नहीं आई पर battle खतम होने तक iron man का armor बहुत ज़्यादा damage हो चुका था और इस armor के weapons इतने ज़्यादा powerful नहीं है कि वो hulk को नुकसान पहुचा दे सिफ plasma laser है जो hulk को cut कर सकती है पर hulk को beat करने के लिए plasma laser काफ़ी नहीं है इसलिए speed और reflexes mark 7 के अच्छे है क्योंकि ये armor sound barrier को break कर सकता है और कम weight होने की वज़े से ये जल्दी move कर पाता है पर endurance और striking power hulk के पास ज़्यादा है इसलिए incredible hulk ज़्यादा powerful है mark 7 से और आप ही सोच कर देखो अगर mark 7 hulk को beat कर पाता तो age of ultron में Tony Stark एक अलग से hulkbuster क्यों बना था next question कौन ज़्यादा powerful है वैलकरी या spider man अब Peter Parker को एक दिन radioactive spider ने काट लिया था इसलिए वो spider man बन गया पर वैलकरी को बनाया जाता है एसगार्ड में छोटी बच्चियों को बच्पन से ही training दी जाती है ताकि आगे चलकर वो वैलकरीस बन जाए और एसगार्ड के साथ no realims को protect करे वैलकरीस बस female asgardien बन सकती है और इनके पास एक dragon खंजर होता है इसका असली नाम dragon fang है जो किसी भी चीज को cut कर सकता है बड़े आसने से जीच जाएगी क्योंकि asgardien होने की वज़े से वैलकरी की strength बहुत जादा है और साथ मैं वैलकरी के पास कई सो सालों का battle experience है जो spider man के पास नहीं है और experience ना होने की वज़े से spider man हार जाएगा अब अगर spider man के पास अपना iron spider suit हो और वैलकरी के पास अपना dragon fang तब भी result में कोई change समय देखने नहीं मिलेगा वैलकरी का हतियार कुछ भी काट सकता है तो nano particle से बना suit कट करने में उससे जादा दिक्कत नहीं होने वाली और अगर spider man यहाँ अपने webs का भी use करता है तब भी अपने physical power से वैलकरी उन webs से आज़ाद हो जाएगी और वैलकरी इस नोरियलम की सबसे खतरनाक female warriors होती है वो एक friendly neighborhood spider man से तो नहीं हारने वाली इसलिए वैलकरी जादा पौरफुल है spider man से अब इन दोनों का अपनी powers infinity stone से मिली है इसलिए कुछ round में हम इनके battle करते है सबसे वेले बात करते है battle without magic and super powers की अब इस round में captain marvel के पास एक advantage है क्योंकि वो normal इंसानों से जादा strong है और उसे अलग से fight करने की training मिली है जबकि वैलकर ने इसा कुछ नहीं किया एक्सपरिमेंट के चलती उसे अपनी powers मिली और physical battle में वो इतनी भी बुरी नहीं है पर बिना powers के वंडा एक आम इनसान से जादा कुछ नहीं है इसलिए first round की winner captain marvel बन जाती है second round है battle with magic and super powers अब captain marvel के पास proton blast है और इन beams का temperature काफी जादा होता है इनसान और metals को तो ये पल भर में melt कर सकते है और साथ में captain marvel energy भे absorb कर सकती है पर absorption power यहाँ काम नहीं आने वाली क्योंकि वंडा magic करती है और magic को सिफ विचे से absorb कर सकती है और civil war में जैसे वंडा ने bullets से खुद को बचाया था वैसे वो captain marvel के proton blast को रोख सकती है और वंडा के पास यह टेलेकन एसस और mind control का advantage है captain marvel के final battle में हम देख चुके है कि अगर कोई बंदा टेलेकन एसस करना शुरू कर दे तो captain marvel कुछ नहीं कर सकती और अगर वंडा ने captain marvel का mind control कर दिया तो लड़े वही खतम हो जाएगी और magic users को हमेशे एक advantage होता है जब वो raw powers वाले super hero से fight करते है इसलिए round 2 में वंडा winner बन जाती है third round है battle inside hex अब hex के अंदर तो वंडा एक reality stone बन जाती है यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है जो वो नहीं कर सकती और captain marvel hex के अंदर वंडा के सामने एक type से powerless बन जाएगी captain marvel एक चलते फिरते reality stone को बीट नहीं कर सकती और अगर गलती से भी यहाँ वंडा ने captain marvel का mind पूरी तरीके से control कर दिया तो बस इसके बाद तो captain marvel भी hex का एक हिस्सा बन कर रह जाएगी इसलिए third round की winner भी वंडा बन जाती है और overall वंडा जादा powerful साबित होती है captain marvel से अब थैनोस ने बहले हलक को एक मिनट के अंदर हरया हो थोर के मुझ के सामने एस गार्डियन्स को मार दिया हो और iron man और doctor strange जैसो को मार के captain marvel को overpower कर दिया हो फिर भी थैनोस बिना infinity stones के हेला के सामने कुछ नहीं है हेला जब अपने weakest form में थी तब बिना किसी दिक्कत के उसने म्यूनर को तोड़ दिया और ये वही म्यूनर है जिसने सुकोविया city को destroy किया था हेला के उपर हिस्ट्री के सबसे वड़ी lightning strike हुई थी फिर भी हेला को एक खरोच तक नहीं आई थोर और वेलकरी एसगार्ड के सबसे powerful और skilled warriors है लेकिन वो भी हेला को कुछ नहीं कर पाए in fact हेला को रोखने के लिए उनको सर्टर को समन्द करना पड़ा अब हेला एक goddess of death है और सोच के देखो कि थैनोस बिना infinite stones के हेला को केसे मार सकता है basically वो नहीं मार सकता हेला को मारने का सिफ एक रास्ता है कि एसगार्ड को कोर से destroy कर दो लेकिन जब तक थैनोस कोर डिस्ट्रोई करेगा उससे पहले ही हेला थैनोस को अपने नेक्रो सोट से चन्ने चन्नी कर देगी और अगर हेला को मारने थैनोस अपने आर्मी के साथ आ भी गया तब भी हो हेला की लेवल पर नहीं है हेला ने 10,000 से ज़ादा वैल कर इसको अकले मार दिया था तो चितोरी और आउटरेड उसको मारना कोई बड़ी बात नहीं है हेला के लिए इसलिए अगर हम कंक्लूजन पर आए तो थैनोस की सोल उसके बौडी के अंदर है इसलिए वो मर सकता है पर हेला को एसगार्ड से अपनी पावर्स मलती है इसलिए बिना इसगार्ड डिस्ट्रोई किये थैनोस या जीतनी से रहा इसलिए हेला ज़्यादा पौ़फुल है थैनोस से नेक्स्ट कोश्चन क्या सूपरमैन हेला से ज़्यादा पौ़फुल है तो एक तरफ सूपरमैन ने जस्टिस लिग को बीट किया है और दूसरी तरफ हेला ने थोर और वैलकरी को अब इनकी बैटल में सूपरमैन के पास सिफ एक एडवांटेज है जो है स्पीड लेकिन हो सकता है कि हेला सूपरमैन के स्पीड को भी काउंटर कर दे क्योंकि रैगनोरों के फाइनल बैटल में हेला ने थोर के लैटनिंग पावर्स को भी बड़े आसाने से ब्लोक किया है अब अगर इनकी फाइट होती है तो कोश्चन यहाद है कि सूपरमैन हेला को केसे हराएगा क्योंकि जब दी हेला को डैमेज होगा वो मैजिकले रीज अंट होना शुरू हो जाएगी और क्योंकि सूपरमैन हेला को जान से नहीं मार सकता इसलिए इनकी बैटल काफी लंबे समय तक चलती रहेगी और रही बाद सूपरमैन के स्पीड की तो स्पीड एडवांटेज यहाँ पर सूपरमैन को मिलता है लेकिन हेला को डैमेज करके कोई फाइदा नहीं है सूपरमैन के हीट विजन भी यहाँ काम नहीं आने वाले क्योंकि थोर की लाइटनिंग स्ट्राइक सूपरमैन के हीट विजन से कई गुना ज़्यादा पौरफुल थी लेकिन फिर भी हेला को कुछ नहीं हुआ था इसलिए मेरे हिजब से एक वन साइडेड मैच है क्योंकि सूपरमैन मौटल्स को मार सकता है एसगार्ड के वज़े से हेला वर्चुल है इसलिए सूपरमैन हेला को चाहकर भी बीट नहीं कर सकता तो और रहल हेला सूपरमैन से ज़्यादा पौरफुल है स्ट्रेंट और द्युरिबलेटी में पर स्पीड में तो सूपरमैनी फास्ट है नेक्स्ट कोउश्चन क्या कैप्तन मर्वल वैल्करी से ज़्यादा पौरफुल है तो आंसर है हाँ कैप्तन मर्वल पौरफुल है क्योंकि Captain Marvel के Feeds काफे ज़ादा अच्छे है वैलकरी से वैलकरी एक Warrior है पर उसने कभी अपने Strength या Durability Feeds शो नहीं की है वही दूसरी तरफ Captain Marvel अकरी क्रीव वालों से लड़ गई थी फिर अपनी Physical Strength से क्रीव मिसल को रोक कर उसका Path Change कर दिया Durability Wise Power Stone का मुक्का खा चुकी है वो Thanos के हाथ से Speed भी Captain Marvel की ज़्यादा है और Flight Advantage भी Captain Marvel के पास है हाँ अगर सिफ Hand to Hand Battle होती है तो वैलकरी यहाँ विनर बन सकती है क्योंकि वो एक Warrior है और उससे Close Range Fight करना आता है पर Captain Marvel के पास काफ़ ज़्यादा Advantage है वैलकरी के comparison में और क्योंकि Captain Marvel के Feeds काफ़ी अच्छ है इसलिए Captain Marvel वैलकरी से ज़्यादा Powerful हमें दिखती है Next Question क्या वैलकरी गमुरा से ज़्यादा Powerful है तो Basically इन दोनों Characters में एक बात Common है इन दोनों को बच्पन से यह Heart Training मिले है ताकि आगे जाकर यह Warrior बन चाहे पर गमुरा जिस रिस से बिलॉंग करती है वो Species लड़ाई जगड़े से बहुत दूर रहती है बस गमुरा अकली उनके बीच एक Warrior बन गई पर वैलकरी तो पैदाईश है एक Asgardians होता है जिसकी Physical Strength काफ़े ज़्यादा सुपेरियर है गमुरा से गमुरा की Body पीक Human Level के आसपस है पर वैलकरी के पास भले फीट्स ना हो लेकिन Asgardian होने की वज़े से उसकी Durability सूपर Human Level के आसपस आ जाती है अब इन दोने ने कुछ भी ऐसा नहीं किया है जिसके Base पर हम ये बोल सकते है कि कौन किसको बीट कर सकता है पर मेरे हिसाब से वैलकरी की एज गमुरा से जादा है और वो लगबग 3000 साल से ट्रेनिंग कर रही है और उसके पास Battle Experience भी गमुरा से जादा है इसलिए मेरे ओपिनियन से वैलकरी 1v1 Battle में गमुरा को बीट कर सकती है पर अब आप मुझे comment section में बता सकते हो कि आपको आज की Super Battle कैसे लगी अगर आपके बास ऐसे कोई questions हो तो मुझे comments में ज़रूर बताना वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को like और share करना बलकूल नद भूलना Instagram पर मुझे follow नहीं किया है तो कर दो link आपको description में मिल जाएगी और इस चैनल को भी subscribe कर देना तो फिलाल के लिए इतना ही अब मैं मिल तो आपसे अगले वीडियो में तब तक goodbye